की ब्रीड देख रहे हैं, इसके बारे में बताएं।
ये बेसिकली कहलाती हैं विसल डक।
ये क्या कॉमन डक्स हैं या ये कोई रेयर ब्रीड है? ये भी आपने अपने कलेक्शन के लिए रखी हुई है यहाँ पे।
ये बेसिक,
यहाँ पे मैं एक ही पेयर देख रहा हूँ, ये
जी हाँ, बेसिकली ये जब मैंने बिल्कुल ऐसे।
करते रहते हैं ये। अच्छा, ये बताइएगा कि ये यहाँ के लोकल है के इसके बारे में बताएं, यहाँ पे कौन कौन सी ब्रीड के चिक्स मौजूद हैं, क्या एज है इनकी? अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, welcome करता हूँ आप तमाम व्यूवर्स को Jamshed Asmi Informative Channel पे। जुनैद Jamshed एक बार फिर आप लोगों की खिदमत में हाजिर है। तो व्यूवर्स, एक बार फिर एक सेटअप पे मौजूद है, एक फार्म पे मौजूद है। ये एक प्रोफेशनल डक का फार्म है। यहाँ पे प्रोफेशनल तरीके से डक की ब्रीडिंग कराई जा रही है और रेयर ब्रीड्स कुछ मौजूद हैं। तो यहाँ के सेटअप को आपको दिखाएंगे, इसके साथ साथ यहाँ के ऑनर से बात करेंगे और उनका एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करेंगे। तो व्यूवर्स, ये हैं यहाँ के ऑनर दानियल साहब और ये जो है प्रोफेशनली तौर पे डक और हैंड के ऊपर काम कर रहे हैं। यहाँ पे कितना एक्सपीरियंस है, इनसे बात करते हैं और मालूमात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं हज़रत?
वालेकुम सलाम, अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक।
तो ये बताएं कि डक में आप जो काम कर रहे हैं कितना टाइम हो गया, इसके अलावा जो आपके पास हैंड्स मौजूद है उसमें कितना टाइम हो गया काम करते हुए?
हाँ, डक्स में मुझे काम करते हुए तकरीबन 6 से 7 साल हो गए हैं और हैंड्स में तकरीबन 14 से 15 साल हो गए हैं फैंसी हैंड्स में। जी
अच्छा, तो आप अपने एक्सपीरियंस के लिहाज से बताएं कि डक की ब्रीड कैसी है कराची में?
हाँ। देखें, इसमें मुख्तलिफ ब्रीड्स हैं, सिलेक्शन ऑफ ब्रीड पे काम करना होता है। शुरू में स्टार्टिंग में हमने वो देसी बत्तखों पे काम किया तो काफ़ी नुकसान हुआ, उसके बाद काफ़ी रिसर्च करी, फिर चीज़ें बाहर से इंपोर्ट करवाई, तो अब माशाल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है, बेहतरीन चल रहा है।
ठीक है, और हैंड्स के मुतालिक क्या कहना चाहेंगे?
हैंड्स में भी यही है, मेरे पास काफ़ी इंपोर्टेड वैरायटी है, लोकल वैरायटी मैंने कोई भी नहीं रखी हुई। हमारा सारा काम है, जितना भी मेरा फोकस है सिर्फ फैंसी वैरायटी पर ही होता है, क्योंकि उसमें फिर टाइम भी कम लगता है, उसको संभालना आसान होता है और अल्लाह का शुक्र रिटर्न अच्छा होता है उसमें।
तो ये बताएं कि अभी यहाँ पे आप क्या क्या प्रोसेस कर रहे हैं, सिर्फ ब्रीड करा रहे हैं या हैचिंग भी कर रहे हैं?
मैं इनकी ब्रीड भी करा रहा हूँ, इनकी हैचिंग भी करा रहा हूँ, दोनों चीज़ें मैं करा रहा हूँ एक साथ।
यानी आप एग्स लेते भी हैं डक से और उसको इंक्यूबेटर वगैरह में रख के हैचिंग भी कराते हैं, तो वो चिक वगैरह फिर सेल होने के लिए तैयार हो जाते हैं।
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है।
तो कितने टाइम लगता है उसको तैयार होने में?
देखिए, बत्तख का बच्चा निकलता है तकरीबन 28 दिन में और मुर्गी का बच्चा निकलता है 21 दिन में, यही टाइम लगता है इनका। फिर उस हिसाब से इंक्यूबेशन करते हैं उसकी, 4-5 दिन इनको इंक्यूबेटर ब्रूडर में रखते हैं टेम्परेचर कंट्रोल करके, उसके बाद सेल के लिए देते हैं आगे लोगों को।
ठीक है, तो व्यूवर्स विज़िट करते हैं इनका सेटअप, देखते हैं कौन कौन सी ब्रीड यहाँ पे मौजूद है और किस तरीके से ये ब्रीडिंग कर रहे हैं, क्या फीड खिला रहे हैं। तो आप तमाम व्यूवर्स के साथ इनका ज़ाती एक्सपीरियंस भी शेयर करेंगे और इसके साथ साथ ये भी देखेंगे कि अगर यहाँ पे ये सेल करते हैं तो क्या प्राइस होते हैं। जी जनाब, यहाँ पे हम देख रहे हैं जो वाइट कलर के डक्स देख रहे हैं, तो ये क्या कॉमन डक्स हैं या ये कोई रेयर ब्रीड है?
नहीं, बेसिकली ये कॉमन डक्स नहीं है, ये हैं जंबो वाइट पैकिन। पूरी दुनिया में, स्पेशली यूरोप में ये मीट पर्पज़ के लिए यूज़ होती है। इसका जो मेल है इसका वेट होता है तकरीबन कोई 4.5 से 5 किलो और फीमेल 3.5 से 4 किलो तक की इसकी वज़न होता है इसकी फ़ीमेल का।
अच्छा, तो यहाँ पे आपने कितने से स्टार्ट किया था और कहाँ तक लेके पहुँचे हैं?
जी ये बेसिकली मैंने ये सारी के, ये मेरा ब्रीडर फ्लॉक है, सारे का सारा मैंने इंपोर्ट करवाया है बेल्जियम से। तो इंपोर्ट करवाया है, फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने इनको सेटल किया। अब माशाल्लाह मेरे पास ब्रीड आ रही है इनकी, तो अब मैं इनके ब्रीड ले रहा हूँ। उनके माशाल्लाह चिक्स भी मेरे पास निकले हुए काफ़ी, वो डिमांड के हिसाब से चलते हैं, सेल भी हम करते हैं, अपने लिए रखते भी हैं, क्योंकि माशाल्लाह मीट की डिमांड बहुत है मेरे पास ना डक की। तो डक में मीट के हवाले से सबसे बेस्ट पूरी दुनिया में यही है, जम्बो वाइट पेकिन।
अच्छा, तो ये भी आपने अपने ज़ाती कलेक्शन है जो ब्रीडिंग के लिए रखे हुए डक्स वो है ये।
जी हाँ, ये मेरा अपना ज़ाती कलेक्शन है, ब्रीडर फ्लॉक है मेरा।
तो ये आइडिया दे सकते हैं कितने तक का पेयर है ये अराउंड?
सर मैंने इंपोर्ट करवाया है, तो मुझे ये इंपोर्ट करके तकरीबन कोई 1,20,000 रुपये का पेयर पड़ा ही है। जी हाँ,
अच्छा, तो जब आप यहाँ पे इसकी ब्रीड लेंगे तो कितने तक का पेयर पड़ेगा यहाँ पे लोकल ब्रीड?
वो तो फिर लाज़मी बात है, कॉस्टिंग थोड़ी कम हो जाती है, क्योंकि हमने तो सिर्फ दाना पानी का हिसाब लगाना है ना इनका, कि कितना खाता है क्या करता है। क्योंकि माशाल्लाह ब्रीड तो उनकी अच्छी आ रही है पाकिस्तान में, ब्रीड ही अच्छी कर रही हैं। तो अब आहिस्ता आहिस्ता ब्रीड करवा रहे हैं। इंपोर्ट करवाने का मकसद यही था कि ब्रीड करवा के जो बाकी लोग हैं उनको बस सस्ते में दे सकें, क्योंकि देखें ना 1 लाख रुपए का पेड़ हर कोई तो अफोर्ड नहीं कर सकता।
ठीक बात है। ये बताइएगा कितनी हद तक कॉस्ट को रिड्यूस कर पाएंगे?
इंशाअल्लाह उम्मीद है कि 50% से ज़्यादा रिड्यूस कर देंगे इसको। फेज़ वाइज होता है ना, जिस तरह अभी फर्स्ट टाइम ब्रीड होगी तो कॉस्टिंग कम होगी, फिर जब इनके मेरे पास बच्चे तैयार होंगे वो ब्रीड करेंगे, कॉस्टिंग फिर और भी कम होगी। ये है इंशाअल्लाह, इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन उम्मीद है कि 90% तक रिड्यूस कर देंगे इसकी कॉस्ट हम।
ठीक है, गुड। तो इस डक के फीड के मुतालिक बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो हम देख रहे हैं थाल में फीड जो रखी हुई है, तो आप यही देते हैं, इसके अलावा भी इनको कुछ दिया जाता है?
नहीं, ये तो बेसिकली कमर्शियल फीड है, लेयर फीड ये हम देते हैं साथ में। ये डक माशाल्लाह साइज़ में बहुत बड़ी है, तो इसको लेवल ऑफ प्रोटीन ज़्यादा चाहिए होता है। फिर इनको और भी चीज़ें हम देते हैं, कोई मिक्स दाना बनाते हैं, साथ में ऑलिव ऑयल देते हैं, फ़िश के वेस्टेज देते हैं इनको, बॉयल्ड एग्स देते हैं। वो सारा बेट ट्रीट की तरह दिया जाता है ना, कि दिन में जैसे नाइट टाइम पे शाम को फीड दे दी, सुबह सुबह के टाइम पे मिक्स दाना हो गया, और इस तरह के आइटम्स जो मैंने आपको बताया।
ठीक है, तो एनवायरनमेंट कितना असर अंदाज़ होता है इन पे, क्योंकि आपने कहा इम्पोर्ट किए हैं, तो इम्पोर्ट डक मेरे ख्याल से एनवायरनमेंट तो असर अंदाज़ होता होगा इन पे।
नहीं, शुरू में कुछ दिन इनको थोड़ा सा इशू हुआ था, लेकिन बत्तख बेसिकली बहुत सख्त जान है, इनको इतना ज़्यादा फ़र्क पड़ता नहीं है। अभी भी आप देख लें कराची में आज भी टेम्परेचर को 37-38 डिग्री था, लेकिन ये माशाल्लाह कंफर्टेबल है, घूम रही हैं। बत्तख को ना सर्दी से कोई प्रॉब्लम होती है ना गर्मी से। गर्मी में ये पानी में नहाती रहती हैं सारा दिन, वो अपने आप को कूल डाउन कर लेती हैं। सर्दी इनको लगती नहीं है क्योंकि ये बेसिकली वार्म ब्लडेड एनिमल है।
जी, यहाँ पे ये जो हम ब्रीड देख रहे हैं इसके बारे में बताएं कौन सी ब्रीड है और ये भी आपने अपने कलेक्शन के लिए रखी हुई है यहाँ पे?
ये बेसिकली कॉल डक कहलाती है। ये पाकिस्तान में फ़र्स्ट टाइम I है, ये मैंने ही इंपोर्ट करवाई है फ़र्स्ट टाइम पाकिस्तान में। ये फैंसी शौक़ के लिए बस रखा जाता है, लोग उसको घर में रखते हैं। बेसिकली गार्डन डक कहलाती है ये। छोटी डक्स हैं, ना इनका ज़्यादा शोर शराबा है, ना इनकी ज़्यादा गंदगी है, खूबसूरत बहुत ज़्यादा है। तो ये फैंसी शौक़ के लिए हैं ये।
अच्छा, तो ये जो है वो फैंसी है और लोग डोमेस्टिक शौक वगैरह के लिए रखते हैं अपने गार्डन वगैरह में।
जी हाँ, शौक़ के लिए रखते हैं इसको बस।
तो इनकी फीड क्या होती है?
हाँ, इनकी भी सेम डक्स की ही फीड है, पोल्ट्री फीड चलती है, और साथ में वही आपने इनको ट्रीट के तौर पे मिक्स दाना दे दिया, फ़िश का वेस्टेज दे दिया, फ्रूट्स दे दिए, वेजिटेबल्स दे दी। ज़्यादातर लोग जो घर में रखते हैं वो उनको यही करते हैं कि जी घर में जो बचा कुचा हो वो उनको डाल देते हैं, क्योंकि वो तो बस शौक़ के लिहाज से रखते हैं ना, तो उसमें बल्कि ये ज़्यादा खुश रहती हैं।
ठीक है, तो अभी तक इन्होंने ब्रीड कैसी दी है आपके पास? ब्रीड दी है अभी तक?
जी माशाल्लाह इन्होंने मेरे पास ब्रीड करी है, इनके मेरे पास बच्चे भी निकले हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास बहुत ज़्यादा डिमांड है इनके बच्चों की। मेरे पास बच्चा इनका निकलता बाद में, बुक पहले ही हो जाता है। तो अभी बस ये थोड़ा सा ऑफ सीज़न आ गया, अब गर्मी आया है तो अब ये थोड़ा मोल्ड करेंगी, तो इंशाअल्लाह 1-1.5 महीने बाद दोबारा ये अपनी ब्रीडिंग स्टार्ट कर देंगी।
अच्छा, मैं देख रहा हूँ सारे रिंग बर्ड हैं ये।
जी हाँ, ये सारे रिंग बर्ड हैं।
अच्छा, इसके अलावा एक बात और बता दीजिएगा कि जब ब्रीडिंग प्रोसेस में होती है तो इनकी फीड कुछ ख़ास चेंजेस आते हैं?
जी हाँ, जब ये ब्रीडिंग प्रोसेस में होती हैं फिर इनकी फीड में हम ऑलिव ऑयल डालते हैं, साथ में प्रोबायोटिक्स भी डालते हैं और PSP 100 भी डालते हैं फर्टिलिटी के लिए कि फर्टिलिटी और हैचिंग अच्छी है। और ब्रीडिंग की फीड अलग होती है। अब जिस तरह ये ब्रीडिंग पे नहीं है, मोल्टिंग पे है, तो फिर इस दौरान फीड अलग चलती है। ये थोड़ी लो प्रोटीन फीड होती है।
ठीक है, तो अभी ये बताइएगा कि पेयर कितने तक का होगा अराउंड?
ये जो मैंने इंपोर्ट करवाया है, ये हमको कॉस्ट किया तकरीबन 60,000 का पेयर हमें ये कॉस्ट किया। तो अभी इसकी ब्रीड करवा रहे हैं, लेकिन इसकी प्राइजेस इतनी जल्दी तो रिड्यूस नहीं होंगी क्योंकि ये ब्रीड कम करती हैं। ये बेसिकली फैंसी ब्रीड है। ये एक क्लच में बहुत ज़्यादा हुआ तो एक मादी 8, 10 या 12 अंडे देती है। बच्चे भी इसके कम ही निकलते हैं, 4-5। तो इस वजह से इस पर भी मेहनत कर रहे हैं, इंशाअल्लाह नेक्स्ट ईयर तक कहीं ना कहीं पहुंच जाएंगे इसमें भी।
चलो, अल्लाह पाक बेहतर करेगा। जी जनाब, यहाँ पे जो हम देख रहे हैं ये डग है या गूस है ये?
ये बेसिकली गूस है, ये एम्परर गूस कहलाती है।
अच्छा, तो ये इसके बारे में बताएं कौन सी ब्रीड है, कहाँ की है, और यहाँ पे मैं एक ही पेयर देख रहा हूँ ये अभी।
जी हाँ, बेसिकली ये जब मैंने इंपोर्ट करवाया था तो मेरे पास ये माशाअल्लाह तकरीबन को 12 पेयर आए थे। उसके बाद मैंने उनमें से बस अपने लिए एक पेयर रोका था शौक़ के लिए कि मैं इनकी भी ज़रा ब्रीड करवाऊँगा। तो अभी इनका ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट हो गया है। इन्होंने रिसेंटली कुछ अंडे दिए हैं 4-5, तो अभी वो अंडे हम इनके जमा कर रहे हैं, फिर इन्हीं के नीचे इनके बच्चे निकालेंगे। ये बेसिकली बेल्जियम से इम्पोर्ट हुई हुई हैं, रिंग बर्ड्स हैं ये भी माशाल्लाह से।
अच्छा, रिंग बर्ड्स हैं, बेल्जियम से इंपोर्ट की हुई हैं, ब्रीडिंग ले रहे हैं, तो इनके लिए भी कोई ख़ास फीड वगैरह दे रहे हैं?
जी, सारी डक्स की मेरे पास सेम फीड होती है। इनकी प्रोटीन ज़रा ज़्यादा चाहिए होती है मुर्गियों से, तो वो प्रोटीन ऐड करने के लिए हम इसमें ऑलिव ऑयल और फ़िश मील डालते हैं, बस प्रोटीन थोड़ी एक्स्ट्रा करते हैं इनकी।
अच्छा, ये जो भी हम देख रहे हैं इसके डिमांड क्या होगी या रेट क्या मिले जो आपने पेयर परचेज़ किया?
सही है, हमको कॉस्ट किया तकरीबन 1,60,000 रुपये का पेयर।
1,60,000 रुपये का इसका पेयर आपको मिला है तकरीबन। तो
जी हाँ, मुझे कॉस्ट किया है ये पाकिस्तान पहुँच के, क्योंकि बेसिकली ये साइटस बर्ड है, इसके लिए अलग से अप्रूवल लेनी पड़ती है वाइल्ड लाइफ से, प्लस फ्रेट बहुत ज़्यादा लगता है इस पर ना,
अच्छा, तो ये बताइएगा कि अभी ये जो पोजीशन में हम देख रहे हैं कि पेयर आपके पास है, तो इससे कितने मल्टीपल पेयर बन जाएंगे, आप क्या उम्मीद करते हैं?
मेरी ये उम्मीद है कि इंशाल्लाह अभी तकरीबन नेक्स्ट ईयर तक मैं इससे कोई 4 पेयर अपने बना लूँगा, फिर उनसे ब्रीड करूँगा तो इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता मल्टीप्लाई होते रहेंगे।
जी जनाब, यहाँ पे ये जो हम ब्लैक डक देख रहे हैं जिसके ऊपर ग्रीन शेड आ रहा है, इसके बारे में बताएं, ये कौन सी ब्रीड है, क्या कहते हैं इसको?
सर ये बेसिकली कहलाती है ब्लैक कयूगा। ये फ़र्स्ट टाइम मैंने ही इंपोर्ट करवाई है पाकिस्तान में। इसमें बेसिकली 2 वैरायटियाँ आती हैं, एक मिनिएचर है जो छोटे साइज़ की आपको नज़र आ रही होगी, और एक इसमें लार्ज है जो पीछे खड़ी हुई हैं।
अच्छा, ये जो लार्ज हैं ये भी यही है,
जी हाँ, ब्रीड सेम है, बस इसमें वैरायटीज़ होती हैं मिनिएचर और लार्ज की।
साइज़ का फ़र्क है इसमें।
जी हाँ, साइज़ का फ़र्क है खाली।
अच्छा, तो ये बताइएगा कि ये भी आपने ब्रीडिंग पर्पज़ के लिए अपने पास रखी है,
जी हाँ, ये मेरा अपना पर्सनल कलेक्शन है ये।
पर्सनल कलेक्शन है, और अभी तक कितनी कामयाबी हासिल हुई है इसमें?
इसका माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छा रिजल्ट रहा है। इसके मेरे पास तकरीबन कोई 150 से 200 के करीब बच्चे निकले हैं। तो अब ये भी अभी बेसिकली मोल्टिंग पे हैं, तो अब इनकी ब्रीडिंग मैंने रुकवा दी है। मगर ये है माशाल्लाह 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 मार्केट डिमांड, इसकी रिस्पांस बहुत अच्छा है, बहुत लोगों ने डिमांड करी है इसकी, लोगों को बहुत पसंद आई है ये चीज़।
तो क्या डिमांड होती है इसके बेबी के पेयर के और बड़े पेयर के?
इसका बेबी का पेयर मैं सेल करता हूँ कोई अराउंड 10,000 का, तकरीबन 15 से 20 दिन का। बाकी ब्रीडर तो मैं सेल नहीं करता, ये मैंने सिर्फ अपनी कलेक्शन के लिए रखा हुआ है क्योंकि मैं इसे ब्रीड करवा रहा हूँ।
अच्छा, इसमें आपने बेबी का जो पेयर बताया वो 10,000 का, वो मिनिएचर का होगा या बिग साइज़ का होगा?
दोनों का सेम।
दोनों के सेम रेट हैं।
जी
जी जनाब, यहाँ पे जो हम डक की ब्रीड देख रहे हैं इसके बारे में बताएं।
ये बेसिकली कहलाती हैं विसल डक। ये जो वाइट फेस में है ये इसका मेल है, और पीछे वो जो देख रहे हैं आप वो इसकी फ़ीमेल है। इनकी क्वालिटी ये है, ये नॉर्मल बत्तखों की तरह आवाज़ ही निकालती है, ये सीटी मारती है।
अच्छा, तो ये अभी जो मैं देख रहा हूँ रिंग बर्ड है, ये आपने इम्पोर्ट ही करा है?
जी जी हाँ, ये मेरे पास इम्पोर्टेड है।
इम्पोर्टेड बर्ड हैं, तो इनको भी ब्रीड के लिए रखा हुआ आपने, तो अभी तक ब्रीड नहीं किया?
जी हाँ, इनको मैंने ब्रीड के लिए रखा हुआ है। नहीं, ये इंशाल्लाह अभी ये नेक्स्ट मंथ से ब्रीड पे आएंगी, ब्रीड करेंगी स्टार्ट।
ठीक है, तो इनकी कोई ख़ास केयर, क्योंकि मैं देख रहा हूँ काफ़ी छोटे साइज़ में हैं और ख़ूबसूरत डक हैं, तो इनके कलर बरकरार रखने के लिए और इनकी सेहत मेंटेन रखने के लिए क्या कोई ख़ास केयर होती है?
नहीं, बेसिकली जो मेरी दूसरी डक्स फीड खा रही है नॉर्मली इनकी भी वही फीड है, बाकी वही लेवल ऑफ प्रोटीन सबको सेम ही चाहिए होता है। बस ये अपना अलग से रहती हैं आराम से, ये ज़्यादा किसी में मिक्सअप होती नहीं है, अपना अलग अलग घूमती रहती है मज़े से पेयर।
तो अभी तक एग्स आए इनके?
नहीं, अभी ये इंशाल्लाह मेरे पास जुलाई में एक्सपेक्टेड है इनके अंडे आएंगे।
चलें इंशाल्लाह। तो ये पेयर कितने तक का होगा, इसकी कॉस्ट?
सर ये है 80,000 का।
80,000 का ये आपको पड़ी है कॉस्ट।
जी हाँ, ये मुझे कॉस्ट पड़ी है।
तो मार्केट वैल्यू क्या होगी इसकी अब जब बेबी निकलेंगे?
फ़िलहाल तो अभी मैं कुछ नहीं कह सकता, डिपेंड करता है बेबी निकलते हैं कितने, ज़्यादा निकले तो फिर थोड़ी कम होगी, कम निकले तो फिर रेट ऑब्वियसली फिर ज़्यादा होंगे।
ठीक है जी व्यूवर्स, यहाँ पे हमने इनके फार्म हाउस में मंकी भी देखे हैं और एक पेयर रखा हुआ है। जी जनाब, इसके बारे में बताएं, पेयर के बारे में।
ये जो हमारा जो देसी मंकीज़ होते हैं वो हैं ये बस हमने खेल कूद के लिए रखे हुए हैं यहाँ पे। माशाल्लाह इनसे रौनक लगी रहती है। अभी भी आप देखें इनकी एक्टिविटी,
हाँ, वो तो आते जाते लोगों को पूछते रहते हैं।
आते जाते लोगों को, स्पेशली जब घर के बच्चे आते हैं तो उनको एक खेल मिल जाता है, वो बंदरों से इनसे खेलते रहते हैं माशाल्लाह। बस ये इनके यहाँ पे होने से ना बंदा कभी उदास नहीं हो सकता।
हाँ, तफरीह करते रहते हैं ये। अच्छा, ये बताइएगा कि ये यहाँ के लोकल हैं, तो आपने ये ब्रीडिंग पर्पज़ के लिए रखे हैं या वैसे ही बस?
बिल्कुल ऐसा ही है। नहीं, बस वैसे शौक़ में रखे हुए हैं, ब्रीड कर गए तो सौ बिस्मिल्लाह, नहीं करे तो खाते रहेंगे।
वैसे पेयर पूरा कंप्लीट रखा आपने।
जी हाँ, पेयर कंप्लीट है।
तो अभी एज क्या है इनकी?
ये भी तकरीबन को 7-8 महीने के हैं।
7-8 महीने के।
जी हाँ, ये छोटे बच्चे आए थे मेरे पास तकरीबन 2-2 महीने के।
और अच्छा, शैतानी इनकी बढ़ गई है काफ़ी।
बिल्कुल।
जी दानियल साहब, यहाँ पे जो हम डक की ब्रीड देख रहे हैं इसके बारे में बताएं, यहाँ कौन कौन सी ब्रीड मौजूद है और ये सेलिंग के लिए या ब्रीडिंग के लिए रखी हुई है, क्या पर्पस है इनका?
ये बेसिकली खाकी कैम्बल डक कहलाती हैं। ये पूरी दुनिया में नंबर 1 कंसिडर की जाती हैं अंडों के हवाले से। इसकी माशाल्लाह कुछ जगहों पर रिसर्च ऐसी है कि इसने मुर्गी से भी ज़्यादा अंडे दिए हैं, साल में कोई 340 अंडे दिए एक मादा ने। लेकिन हमारे पाकिस्तान में वेदर यहाँ पर ज़्यादा गर्म है, इसलिए यहाँ पर इनका एवरेज थोड़ा कम है, लेकिन फिर भी तकरीबन को 280 से 290 300 अंडे के करीब ही देती है एक मादी पूरे साल में, और ये लगातार 3 साल तक अंडे देती हैं।
अच्छा, तो ये इम्पोर्टेड ब्रीड है या यहाँ के लोकल ब्रीड है?
नहीं, ये जो ब्रीडर फ्लॉक है इसका, ये मैंने फ़र्स्ट टाइम इंपोर्ट करवाया था। मैंने कोई 100 पीस मंगवाए थे, उससे भी मैंने ब्रीड ली, उसके भी मैंने बच्चे बड़े किए, तो अब ये माशाल्लाह मेरे पास तकरीबन कोई 600 के करीब ब्रीडर है इनका ये।
तो ये आप सेल के लिए इरादा है इनका?
जी हाँ, मैं इनके बच्चे सेल करता हूँ बेसिकली, ब्रीडर सेल नहीं करता मैं।
तो क्या डिमांड होती है?
बच्चा मैं इसका सेल करता हूँ तकरीबन 2000 रुपये का।
2000 रुपये ईच।
जी हाँ, 2000 रुपये ईच।
यहाँ पे मैं देख रहा हूँ काफ़ी क्वांटिटी है, तो अप्रॉक्सीमेटली कितनी डक्स यहाँ पे मौजूद होंगे?
ये मेरे पास तकरीबन इसमें 450 से 470 के करीब फीमेल्स हैं, बाकी 120 के करीब मेल हैं, तो तकरीबन ऑलमोस्ट 600 पीसेस हैं मेरे पास। ये
600 पीसेस यहाँ पे मौजूद है आपके पास। और रोज़ाना के हिसाब से अगर देखा जाए तो कितने एग्स दे देती हैं
मेरे पास माशाल्लाह रोज़ाना 350 प्लस अंडे आते हैं इनमें से, 450 फीमेल्स में से 350 से ज़्यादा अंडे ही आते हैं।
और दाना कितना खा लेते हैं?
ये 600 पीस मेरे पास दिन के तकरीबन को 1.5 बोरी फीड खाते हैं।
1.5 बोरी फीड खा जाते हैं।
जी हाँ,
ठीक है, और इनका अपना खुद वेट क्या होगा अभी?
ये अभी फ़ीमेल होगी इसमें तकरीबन कोई 2 किलो 200 से 300 ग्राम तक की, और मेल 2.5 kg तक का होता है इसका, 2.5 kg।
ठीक ठीक है।
जी दानियल भाई, यहाँ पे हम जो चिक्स देख रहे हैं डक के, इसके बारे में बताएं, यहाँ पे कौन कौन सी ब्रीड के चिक्स मौजूद हैं, क्या एज है इनकी और इतना बड़ा आपने केज दिया हुआ है, इसका क्या पर्पस?
अब इसमें मेरे पास सर ये खाकी कैम्बल के भी चिक्स हैं, इसके अलावा वाइट जंबो पैकिंग के भी हैं जो मैंने आपको दिखाए थे, इसके अलावा कॉल डक के भी हैं, सब वैरायटीज़ के हैं माशाल्लाह इसमें। और बड़ा केज होने का मकसद यही है कि चूज़ा भागे दौड़े तो फिर इसमें हेल्दी रहता है चूज़ा।
अच्छा, इतने बड़े चूज़ों को वाटर की ज़रूरत नहीं होती कि साइड में वाटर रखें ताकि ये थोड़ा नहा लें, फ्रेश हो जाएं?
नहीं अभी नहीं, इंशाल्लाह एक हफ़्ते बाद इनको उठा के हम बाहर कर देंगे, फिर ये नहाते धोते रहेंगे मज़े से।
अच्छा, तो ये बताइएगा कि यहाँ पे ये जो चिक्स हैं इनको वैक्सीन किया हुआ है?
अभी ये थोड़े छोटे हैं। जी हाँ, ये ऑलरेडी वैक्सीनेटेड हैं।
ऑलरेडी वैक्सीनेटेड हैं।
जी।
तो इतना बड़ा जो चिक है, इसमें छोटे चिक्स जो हैं वो कितने दिन के हैं और बड़े से बड़े चिक्स कितने दिन के हैं?
इसमें छोटे वाले मेरे पास होंगे तकरीबन कोई 5 से 6 दिन के, बड़े से बड़े 15 दिन के।
जो बड़े हमें चिक्स नज़र आ रहे हैं वो 15 दिन के।
जी हाँ, 15 दिन के।
ठीक है। अच्छा, इसमें मल्टीपल ब्रीड के हैं तो क्या रेंज होगी कॉस्ट की?
हाँ, डिपेंडिंग ऑन the breed है, ब्रीड के हवाले से। अब जिस तरह खाकी कैम्बल का जिस तरह ये बच्चा है इसमें 15 दिन का, तो 15 दिन का बच्चा मैं सेल करता हूँ 1500 रुपीज़ का, 1500 रुपये का।
ठीक है। इसके अलावा मल्टीपल जैसे हम देख रहे हैं, एक रेंज बता दें कि इतने से इतने तक के ब्रीड यहाँ पे मौजूद है।
जी हाँ। देखें इसमें मेरे पास 2000 रुपये का भी चूज़ा है, 3000 रुपये का भी है, 4000 रुपये का भी है। वही वाली बात डिपेंडिंग ऑन ब्रीड। जब कयूगा है तो कयूगा का बच्चा जो कहते हैं 15 दिन का बच्चा 5000 रुपये का है, कॉल डक का बच्चा 3000 रुपये का है। तो इस हिसाब से पैसे हैं इनके।
अच्छा, इतने बड़े बच्चे की फीड में कोई ख्याल रखना पड़ता है, कोई एहतियात करनी पड़ती है?
नहीं, कोई इतनी ख़ास एहतियात नहीं, बत्तख बहुत सख्त जान होती है। आपके सामने देख लें, सब ऐसी मिक्स ही घूम रही हैं, कोई इतना ख़ास ख्याल भी नहीं रखा हुआ, बस अंदर फीड डाली हुई है, पानी डाला हुआ है, बस दाना पानी का ख्याल करना होता है इनका बस, और कुछ भी नहीं है इतना।
ठीक है। अच्छा, ये बताएं यहाँ पे कितने चूज़े भी मौजूद हैं?
यहाँ में मेरे पास अभी तकरीबन ये 350-400 चूज़े हैं मेरे पास अभी।
350-400 चूज़े हैं, इतनी क्वांटिटी के यहाँ पे चिक्स हैं मौजूद डक में, जिसमें मल्टीपल ब्रीड्स के डक हैं और ये सब आपके अपनी लोकल ब्रीड के हैच के हैं।
जी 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 हाँ, ये सब जो मैंने यहाँ जो ब्रीडर मैंने इंपोर्ट करवाया है, जो मैंने उनसे ब्रीड ली है, उसी के बच्चे हैं सारे।
ठीक है जी। तो व्यूवर्स, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इन्होंने काफ़ी अच्छा इन्वायरमेंट दिया हुआ है। तो ये डक्स के लिए आपने पाउंड वाउंड भी बनाया हुआ है, इसके अलावा बाहर ये क्या प्लेस है, आपने किस पर्पज़ के लिए रखी थी ये प्लेस?
बेसिकली डक फार्मिंग का मेरा सबसे पहला मकसद ये था कि मैं इसको ना इसकी हर चीज़ प्रॉपरली यूटिलाइज़ करूँ। अब डक्स के लिए मैंने ये तालाब बनाया हुआ है, इसके अंदर मेरे पास मछली भी है, तकरीबन 2000 मछली है। तो इसमें से मेरे पास अल्लाह का शुक्र है अपनी घर के लिए और अपने दोस्तों के लिए काफ़ी मछली निकल आती है। सर्दियों में इसमें हम तकरीबन 600-700 kg मछली निकाल लेते हैं और वो मछली मेरे पास जो है ना फ्री ऑफ कॉस्ट पलती है।
यानी मीट पर्पज़ के लिए जो फ़िश चाहिए होती है वो?
जी हाँ, घर के लिए मेरे पास माशाल्लाह फ्री मछली पलती है इसमें, क्योंकि बत्तख की जो वेस्टेज होती है वो फ़िश खाती है। सेकेंडली मेरा सबसे बड़ा मकसद जो था, जो अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छा रिस्पांस रहा, आप देख रहे होंगे साइडों में मेरे पास यहाँ पर फसल लगी हुई है।
जी।
ये बत्तख का पानी जब मैं ये फसल में लगाता हूँ तो मेरे पास 3 गुना ज़्यादा ग्रोथ आती है इसकी। यानी कि अगर ऑन एवरेज अगर कराची में, पंजाब में जितनी तो ग्रोथ नहीं होती फसल की, अगर ऑन एवरेज कराची में 200 मन मकई निकलती है एक एकड़ से, तो मेरे पास माशाल्लाह कोई 400-450 मन के करीब निकलती है।
अच्छा, तो कहने का मकसद ये है कि ये जो वाटर है ये फर्टिलाइज़र वाटर है और काफ़ी अच्छा है ये फसल के लिए।
बेसिकली बहुत ताकतवर पानी है। सामने मेरे पास नर्सरी भी है, मेरी अपनी ज़ाती नर्सरी है। तो माशाल्लाह आप सराउंड में जितना भी देख लें, किसी के पास भी इतनी अच्छी ग्रोथ नहीं होगी नर्सरी की जितनी अच्छी मेरे पास है, क्योंकि बत्तख का जो पानी है ये बहुत ज़्यादा ताकतवर होता है। इसकी अपनी जो ब्रीड है बहुत ताकतवर होती है।
चलें इंशाल्लाह कभी नर्सरी का भी विज़िट करेंगे और देखेंगे वहाँ पे कौन कौन से आपके पास स्पीशी प्लांट की मौजूद है।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह
तो डक्स का जो सेशन है जनाब व्यूअर्स आज के लिए इतना ही, और जितनी भी ब्रीड इनके पास मौजूद थी आप तमाम व्यूअर्स को दिखाएं। दानियल साहब यहाँ पे ये मेंशन कर दिएगा, आपने डक्स की जो ब्रीड दिखाई है उसमें एग्स के रेट बताए थे या आपने चिक्स के रेट बताए थे, तो उसमें हमारे व्यूअर्स के साथ कोऑपरेट करेंगे,
इंशाल्लाह जब आपके रेफरेंस से आएंगे तो लाज़मी बात है कोऑपरेट करेंगे।
तो अपना कॉन्टैक्ट नंबर शेयर कर दीजिएगा।
मेरा कॉन्टैक्ट नंबर 0345 299 1234 और व्हाट्सएप पे भी मेरा यही नंबर है।
ठीक है, बहुत शुक्रिया, thank you.
बस, thank you.
तो व्यूअर्स आपने देखा कराची में भी प्रोफेशनली फार्म हाउसेस मौजूद हैं डक के, और यहाँ पे काफ़ी रेयर ब्रीड इनके पास मौजूद थी, आप तमाम व्यूअर्स को दिखाई। उम्मीद करता हूँ पसंद आएगी। इसी तरीके की और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तमाम व्यूअर्स की खिदमत में पेश करते रहेंगे। आप तमाम व्यूअर्स से एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। टिल the next time, अल्लाह हाफ़िज़।